आज से हम अपना पीएचपी शुरू करते हैं। तो पीएचपी की प्रोग्राम बनाने के लिए हमें एक सर्वर की ज़रूरत होती है और आप जानते हैं पीएचपी एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। तो पीएचपी के लिए हमें एक सर्वर चाहिए अपाचे, जो कि हम डाउनलोड करेंगे। तो मैंने xammp सर्च किया और ये डाउनलोड, ये पहला लिंक जो है इसी पे क्लिक करेंगे तो हो जाएगा। यहाँ पे स्लैश डाउनलोड भी आ रहा है ऑप्शन, तो इस पर डाउनलोड पे क्लिक कर देते हैं। और जैसे मैं उस पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पे बोल रहा है, पता नहीं क्या क्या बोल रहा है, ये जो भी बोल रहा है ये ये पीएचपी का वर्जन बता रहा है, ये विंडोज़ के लिए है। और मैं कर दूंगा चौंसठ बिट पे क्लिक। चौंसठ बिट पे मैं जैसे ही क्लिक किया तो ये कह रहा है your download is start automatically, if it is does not start click here. तो ये देखिए जैसे मैं क्लिक किया, ये सेव पे क्लिक कर दूंगा तो ये डाउनलोड होना शुरू हो गया। पर मुझे डाउनलोड नहीं करना है क्योंकि मेरे पास पहले से है। ये देख लो, पहले से मेरे पास है तो मैं नहीं करूँगा। इसको करता हूँ मिनिमाइज और मैं ओपन करूँगा माई कंप्यूटर और इसमें एफ ड्राइव के अंदर जाऊँगा। यही मेरे पास पहले से है। मैं जो काफ़ी पहले मैं डाउनलोड किया था, पी एच पी सेवन चल रहा था उस समय पे। तो इस पर मैं डबल क्लिक करता हूँ, इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलिंग प्रोसेस क्या है आपके मैं सामने कर रहा हूँ ताकि आप देख सको कि ये इंस्टॉलिंग का प्रोसेस क्या क्या है। तो डबल क्लिक मैंने कर दिया और ये थोड़ा देर वेट करा रहा है। अब कर लेंगे, क्या फ़र्क पड़ता है। बिट नामी जो भी है मतलब आ गया। इस पर क्लिक करेंगे, ये कुछ कुछ कह रहा है, हमें नहीं मतलब है, कुछ भी बोले। नेक्स्ट पे मैं क्लिक करूँगा, नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा, ये कह रहा है इंस्टॉल कहाँ करना है। मैं बैक करता हूँ। सारा ड्राइव में मेरा जगह नहीं है, मैं एफ के अंदर करना चाह रहा हूँ। इसकी एफ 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 ड्राइव के अंदर पर्याप्त जगह है, मैं इसी के अंदर करूँगा। तो ये सी लिखा हुआ है ना, सी को मैं हटा करके एफ लिख दे रहा हूँ। चलो जी, हो गया काम। नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, लर्न अबाउट, इसको अनचेक करके क्लिक कर दूंगा नेक्स्ट। कह रहा है रेडी हो गया है, हाँ ठीक है, इंस्टॉल कर दो अब। तो ये इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो गया है, तो इंतज़ार करते हैं अब जब तक ये इंस्टॉल ना हो जाए। देख सकते हैं लगभग हमारा इंस्टॉल हो चुका है पूरा अपाचे सर्वर पर। यहाँ नॉट रिस्पॉन्डिंग आ रहा है, मतलब शायद हैंग जैसा हो गया कुछ, कोई बात नहीं, हो जाएगा तुरंत हमारा इंस्टॉल। तो थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं कुछ सेकंड।
हाँ, हमारा इंस्टॉल सक्सेसफुली है। ये कह रहा है do you want to start control panel, मैं फिनिश कर देता हूँ, ठीक है जी कर दो स्टार्ट, कोई दिक्कत नहीं है हमें। तो ये देखो कर दिया स्टार्ट। अब स्टार्ट बटन पे क्लिक कर दोगे तो ये पीएचपी सर्वर चालू हो जाएगा। लेकिन मैंने जैसे ही पीएचपी सर्वर चालू करना चाहा वैसे ही एरर आ गया और मेरा Apache server, sorry PHP server नहीं, अपाचे सर्वर पे मैं जैसे ही क्लिक कर रहा हूँ तो ये कह रहा है कि मतलब ब्लॉक्ड है मेरा, 80 पोर्ट नंबर 80 पे चलता है और पोर्ट नंबर 80 पे मेरा कोई और सर्विस चल रहा होगा इसलिए ब्लॉक हो गया। तो मुझे पोर्ट बदलना पड़ेगा तब जा कर के ये अपाचे सर्वर मेरे में चलेगा। अब आपके कंप्यूटर में भी क्या नहीं चलेगा, तो ऐसा नहीं है, हो सकता है कि आपके कंप्यूटर में चल जाए, लेकिन मेरे कंप्यूटर में नहीं चल रहा है तो मुझे पोर्ट चेंज करना पड़ेगा। तो पोर्ट कैसे चेंज करते हैं मैं बताता हूँ आपको। आप इस कॉन्फ़िग पे आइए और इस वाले पे क्लिक करिए तो ये नोटपैड खुलेगा आपके सामने और नीचे नीचे स्क्रॉल करिए तो ये लिसन दिखाई देगा आपको। लिसन 80 है, यहाँ पे 80 के बाद और एक 80 जोड़ दीजिए और फिर यहाँ इस पर मैं क्लिक करूँगा, स्टार्ट पे क्लिक कर दूँगा और फिर ये हमारा जो अपाचे सर्वर है ये चालू हो चुका है। माई एस क्यू एल पे क्लिक करेंगे तो माई एस क्यू एल भी स्टार्ट हो जाएगा। ये अटेम्प्टिंग कर रहा है तो ये स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपना अपाचे जो है स्टार्ट कर लेंगे। मैं स्टॉप करता हूँ, मैं फिर से स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ तो ये स्टार्ट हो गया। अब मैं माई एस क्यू एल पे क्लिक करूँगा तो ये डिटेक्ट कर रहा है, लेकिन हाँ स्टार्ट हो गया ये। तो आप चाहो तो इसको बंद कर दो, आप चाहो तो इसको बंद ना करो, टोटल आपके ऊपर है। अब मैं अपना खोलता हूँ ब्राउज़र। ब्राउज़र मैंने खोल लिया अपना। अब मैं यहाँ पे टाइप करूँगा local host, local H two H two, local host, और मैं एटी एटी लिखूंगा यहाँ पे। यदि अब मैं आपको मालूम होगा कि मैं चेंज कर रहा था कुछ, तो एटी एटी यदि है लिसन में, यदि एटी एटी है तो आपको यहाँ पे एटी एटी लिखना पड़ेगा, और यदि लिसन में सिर्फ एटी है तो आपको एटी लिख करके एंटर मार देना है। लेकिन एटी पे एंटर मारने से मेरा आईआईएस सर्वर चल रहा है, इसलिए एटी पे नहीं, मेरा जो है लोकल होस्ट वो एटी एटी पे चल रहा है। तो मैं एटी एटी पे क्लिक करूँगा और फिर आपके सामने ये पेज खुल के आ जाएगा। ये पेज आपके सामने जैसे ही खुल के आया तो इसका मतलब है कि आपके कंप्यूटर में अपाचे सर्वर इंस्टॉल हो गया है और आप पीएचपी पे प्रोग्रामिंग करने के लिए अब आप रेडी हैं। तो मैं इसको करता हूँ मिनिमाइज और मैं जाऊँगा इस जैम्प के अंदर। सबसे पहले आप पूरा बंद करो, जाओ अपने माई कंप्यूटर में और फिर आप खोजो कि आपका कंट्रोल पैनल इंस्टॉल कहाँ पे है। तो मेरा यहाँ पे देखो जैम्प पे इंस्टॉल है और फिर आपको जाना है इस फोल्डर में, local sorry S T docs वाले में, इस पे जाइए। इसके अंदर जो भी है सब मारिए डिलीट, शिफ्ट डिलीट मार के एंटर मारूंगा, ये सब परमानेंटली डिलीट होंगे, मेरे को ज़रूरत है नहीं इनका। तो मैंने पूरा डिलीट कर दिया। अब मैं राइट क्लिक करूंगा और इधर ही सबलाइम टेक्स्ट एडिटर खोलना चाह रहा हूँ मैं, लेकिन मज़ा नहीं आ रहा है, खुल नहीं रहा है तो, तो कोई बात नहीं, मैं इस पर सर्च कर लूँगा सबलाइम टेक्स्ट, टेक्स्ट एडिटर और फिर चेक कर लूँगा रिकॉर्डिंग चालू है ना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आ गया। आपको क्या करना है, ओपन फोल्डर में करता हूँ फिर से, ओपन फोल्डर और सबलाइम, यहाँ पे मैं एफ ड्राइव पे आऊँगा और यहाँ पे इस पर डबल क्लिक करूँगा एग्जाम पे और इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करके ओपन कर लिया। ओपन तो हो गया है, ठीक है। अब मुझे कुछ प्रोग्राम बनाना है तो मैं सेव करना चाह रहा हूँ। तो अब सेव मैं कहाँ पे करूँगा, तो अब देखो लोकेशन चॉइस करूँगा, एफ में जाऊँगा और यहाँ पे मैं इधर आऊँगा, एग्जाम सेलेक्ट करूँगा और फिर एच टी डॉक्स और यहीं पे सेव करूँगा। मैं इंडेक्स के नाम से सेव करता हूँ, डॉट पी एच पी, यही हमें करना था। अब जैसे मैंने सेव कर दिया तो आप देखो एफ के अंदर, एग्जाम के अंदर, एच टी डॉक्स के अंदर एफ फोल्डर फाइल हमारे पास बन चुका है। अब बंद करता हूँ मैं इसको। ये फाइल हमारा बन के रेडी है। इसी पे मैं राइट क्लिक करूँगा और फिर ओपन सबलाइम में ओपन कर लेता हूँ मैं। आप नोटपैड से ओपन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पीएचपी की प्रोग्राम लिखने से पहले आपको क्वेश्चन, सॉरी, ये साइन देना पड़ेगा और क्वेश्चन मार्क, फिर बंद कर देना है ऐसे आपको, ऐसे हो गया। यहाँ पे सेव कर देता हूँ मैं, हो गया यहाँ पे ऐसे रेडी। अब आपको जैसे सी में आप प्रिंटफ का इस्तेमाल करते थे प्रिंटिंग करने के लिए मैसेज, तो यहाँ पे एको का इस्तेमाल किया जाता है मैसेज प्रिंट करने के लिए। मैं H E L L O करके सेमी कॉलन लास्ट में दे करके सेव कर दूंगा। अब मुझे प्रोग्राम चलानी है तो कैसे चलाऊंगा, यहाँ पे गायब कर दूंगा और यहाँ पे index dot H T M L लिखूंगा और एंटर मार दूंगा। सॉरी, एच टी एम एल तो फाइल है नहीं, हमें पी एच पी लिखना है, पी एच पी। देखते हैं, ये तो कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा है। मैं सिंटेक्स में कुछ गलत किया होऊंगा, फिर क्या गलत हो सकता है सिंटेक्स में, मैंने तो ठीक ही लिखा है सिंटेक्स। पीएचपी सिंटेक्स ऐसे लिखना है, पीएचपी भी लिखना था लेकिन मैं भूल गया था। तो चलो अब मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पे आ गया, राइट। ये देखो हेलो प्रिंट हो गया। तो इस तरह से पीएचपी होगा और यहाँ पे चालू होगा, प्रिंट होगा। पीएचपी में वेरिएबल कैसे बनता है, डॉलर लिखना पड़ेगा आपको और वेरिएबल का नेम लिख दो। जैसे मैं नेम लिख देता हूँ वेरिएबल का नेम, तो ये क्या बन गया, अब ये वेरिएबल बन चुका है। अब इसमें कुछ नाम चाहो तो आप स्टोर कर लो। जैसे मैं क्या स्टोर कर लूँ, मैं जैसे राम श्याम कुछ भी स्टोर कर लेता हूँ, सेमी कॉलन दिया। अब स्ट्रिंग को प्रिंट करने के लिए तो आप डबल कोट में प्रिंट करते थे, लेकिन वेरिएबल प्रिंट करना है तो मैं सीधा नेम लिख दूंगा और फिर रन कर दूंगा प्रोग्राम। तो सीधा मैं यहाँ आके रिफ्रेश कर देता हूँ, राम प्रिंट हो गया। ठीक उसी तरह से आपको नंबर स्टोर करना है तो यहाँ पे टेन स्टोर कर लो आप ऐसे, और फिर यहाँ पे प्रिंट हो गया। जैसे फिर यहाँ पे मैं आता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ नम वन, इसी को मैं कॉपी करके नीचे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ नम टू, और एको में क्या कर देता हूँ dollar num one plus dollar plus dollar num two, दोनों को प्लस कर दिया तो इस तरह से प्लस होके टू हंड्रेड आ गया हमारे पास। तो सिंपल सी बात है, पीएचपी में, सॉरी पीएचपी कह रहा हूँ मैं, आपने सी प्लस प्लस के अंदर जो भी पढ़ा है इफ एल्स फंक्शंस लूप, वही इस्तेमाल यहाँ पे भी होगा, बस हो सकता है कि लिखने का तरीका कुछ बदल जाए। तो वेरिएबल बनाना है आपको तो डॉलर के साइन से, सी में आप डेटा टाइप लिखते थे, यहाँ डेटा टाइप लिखने की जरूरत नहीं है, सीधा वेरिएबल आप बनाइए और इक्वल टू का साइन दे करके स्टोर कर लीजिए डेटा, इस तरह से हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, नाम यहाँ पे राम स्टोर कर देता हूँ और यहाँ पे मैं कुछ दूसरा नाम रख देता हूँ, जैसे राम के बाद मैं कुमार लिख देता हूँ। अब इन दोनों स्ट्रिंग को कॉन्केटिनेट करना है तो कॉन्केटिनेट कैसे किया जाएगा, डॉट के साइन से। जावा में प्लस का साइन लगाया जाता है, लेकिन यहाँ पे डॉट के साइन से कॉन्केटिनेट किया जाता है। तो जैसे ही इस तरह से देखो राम कुमार आ गया। तो इसी तरह से हम पीएचपी में काम करते हैं। बाकी हम देखेंगे अब अगले चैप्टर में और क्या-क्या इसमें कैसे काम करना है हमें। आज के लिए हम इतना ही रहने देते हैं। चलिए, गुड नाइट।